नमस्कार सर, एक और नई वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है, जो कि आज हम आपके सामने एक फिर से बने हुए मकान की जानकारी लेकर आ गए हैं। तो अगर आप इस बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं और इस बने हुए मकान की कंप्लीट जानकारी लेना चाहते हैं तो पूरी जानकारी आपको हम इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं। उससे पहले आपको मैं बता देता हूँ, कुछ लोग हमारे YouTube चैनल के माध्यम से अपने ज़मीन या फिर मकान को बेचना भी चाहते हैं, लेकिन वो संपर्क नहीं कर पाते हैं, तो मैं उन लोगों को जानकारी दे देते हैं। मुझसे संपर्क करने के लिए इस वीडियो के नीचे आपको जो एक कमेंट बॉक्स लिखा दिखाई दे रहा होगा, इसमें आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कहाँ पे मकान खरीदना चाहते हैं, किस कीमत में खरीदना चाहते हैं और किस लोकेशन पे खरीदना चाहते हैं। अगर आप बेचना भी चाहते हैं तब भी आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कौन हैं, कहाँ से हैं, किस लोकेशन से हैं, किस स्टेट से हैं। ये सारी डिटेल आप वहाँ पे लिख दीजिए, मैं आपसे संपर्क करूँगा। आपकी वीडियो हमारे चैनल पे बिल्कुल free में अपलोड की जाएगी। इससे आपसे ना वीडियो बनाने को कोई पैसा लिया जाएगा, ना ही उस मकान को सेल होने पर आपसे जीरो भी परसेंट बिल्कुल भी कमीशन नहीं ली जाती है। तो चलिए इस मकान के बारे में हम आपको बेहतर क्वालिटी के साथ आपको जानकारी देने की कोशिश करेंगे। ये जो बना हुआ मकान आपको देखने को मिल रहा है और आपके मोबाइल के स्क्रीन पे चला गया है, ये मकान आपको पूरे 1400 वर्ग फीट में आपको ये मकान देखने को मिल जाता है। मकान के अंदर की बात करें तो इस मकान के अंदर आपको सभी प्रकार की सुविधाएं देखने को मिल जाती हैं, जैसा कि एक नॉर्मल मकान में होती हैं। जैसा कि आपको हम आपको जानकारी भी दे देते हैं। यहाँ पे आपको latrine, bathroom, drawing area hall, गाड़ी पार्किंग, फ्रंट साइड में रास्ता 25 फीट का आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको इस मकान के अंदर देखने को मिल जाती हैं। बात कर लेते हैं मकान के जस्ट साइड से रास्ते की, तो मैंने आपको बता ही दिया है कि डामर रोड लगा हुआ है और 25 फीट का रास्ता आपको मकान के जस्ट साइड से डामर रोड लगा हुआ निकला हुआ है। बात कर लेते हैं मकान के जस्ट साइड से, तो मकान की दूरी हम आपको बता देते हैं, यानी कि मार्केट की दूरी हम आपको फिर से बता देते हैं। मार्केट आपको जो यहाँ से मिलेगा तो लगभग 400 मीटर की दूरी पर चल के आपको एक काफ़ी बड़ा मार्केट भी देखने को मिल जाता है और ये मार्केट काफ़ी बड़ा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बात कर लेते हैं पेट्रोल पंप की, तो जो आपको वहाँ पे मार्केट मिलेगा उसके जस्ट 600 मीटर की दूरी पे आपको चलना है रिंग रोड पे, वहीं पे आपको यहाँ पे पेट्रोल पंप भी देखने को मिल जाता है।
इसके साथ साथ बात करें इस मकान के अंदर और भी कौन कौन सी सुविधाएँ किस जगह पे शिफ्ट की गई हैं तो चलिए हम आपको डिटेल में समझाने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे आप देख ही सकते हैं, यहाँ पे आपको मिल जाएगा किचन और ये किचन और इसके साथ साथ आपको यहाँ पे लेटरिन देखने को मिल रहा है और ये लेटरिन काफ़ी अच्छी कंडीशन के साथ आपको यहाँ पे लेटरिन भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको छोटा सा स्टोर रूम भी मिल जाएगा, यानी कि अगर आपको गाड़ी वाड़ी खड़ी करनी है तो वहाँ पे आप खड़ी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको गैरेज देखने को मिलेगा। अगर आपके पास टू व्हीलर फोर व्हीलर गाड़ियाँ हैं तो आप यहाँ पे बहुत ही आसानी से पार्क कर सकते हैं। यहाँ पे जो आपको देखने को मिल रहा है ये आपको मिल जाता है किचन। तो किचन हम आपको एक बार फिर से दिखा देते हैं। किचन काफ़ी प्यारा आपको देखने को मिलेगा, जो कि इस किचन के अंदर आपको चिमनी प्लस आपको मॉडल किचन भी दिया जा रहा है। यहाँ पे आपको ड्राइंग एरिया हॉल देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको बेडरूम देखने को मिल जाता है। और ये बेडरूम काफ़ी अच्छी कंडीशन के साथ आपको यहाँ पे बेडरूम देखने को मिल जाता है। इसके साथ साथ बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे आपको किचन देखने को मिलेगा और लैट्रिन भी देखने को मिल जाएगी। इसके साथ में आपको किचन भी लगा हुआ है और यहाँ पे आपको वैसे आपको किचन की भी फ़ोटो दिखाई गई है। तो ये सारी सुविधाएँ आपको इस मकान के अंदर देखने को मिल जाती हैं। बात कर लेते हैं मकान के मालिक का नाम, तो ये आपको विवेक बिंद्रा कुमार के नाम से आपको मकान देखने को मिल जाता है, जो कि जो मकान के मालिक हैं ये सेकंड ऑनर से आपको देखने को मिल जाएगा। यह मकान किसी दूसरे मालिक का है, इसलिए अपना मकान सेल कराना चाहते हैं। मालिक की कास्ट की बात कर लेते हैं तो इस मालिक की कास्ट है ये ओबीसी की है और इस ओबीसी वाले मकान को आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं, विवाद बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको इस मकान के अंदर देखने को मिल जाती हैं। बात कर लेते हैं यहाँ के वाटर लेवल की, तो चलिए हम आपको यहाँ के वाटर लेवल की भी जानकारी दे देते हैं। इस मकान के अंदर वैसे तो आपको ऑलरेडी एक समर लगा हुआ है, उस समर की सहायता से आपको यहाँ पे पानी भी प्राप्त हो जाता है। अगर आप यहाँ पे अपना खुद का एक समरसेबल या बोरवेल या पानी की अनरिलेटेड बहुत सारे साधन आए हुए हैं, उन चीज़ों को लगाने की सोच रहे हैं तो 190 फुट पे आपको यहाँ का वाटर लेवल देखने को मिल जाता है, जो कि अभी भी ये मकान जो बना हुआ था उस समय की बात है, जो कि यह समर लगाया गया था, इसलिए मुझे जानकारी में मिला है, तो मैंने आप लोगों को जानकारी पूरी पूरी दे दिया है। बात कर लेते हैं मकान का करेक्ट लोकेशन, तो चलिए हम आपको मकान के मालिक का नाम और करेक्ट लोकेशन भी बता देते हैं कि ये मकान आपको किस लोकेशन पे देखने को मिल जाएगा। ज़िले की बात कर लेते हैं तो ज़िला यहाँ पे जो लगता है यह है बहराइच, और बहराइच ज़िले में ही आपको यह मकान देखने को मिल जाता है। जो शारदा नगर आपको मिलेगा वहीं पे आपको ये मकान देखने को मिल जाता है। उसके जस्ट साइड से आपको बहराइच मार्ग और सीतापुर मार्ग ये सारी वहीं पे रास्ता आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि मेन चौराहे से ही आपको ये मकान देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं राज्य की, तो राज्य यहाँ पे उत्तर प्रदेश है। तो अगर आप इस लोकेशन को छोड़कर किसी दूसरे लोकेशन पे बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको कमेंट बॉक्स मिल जाता है। आप इसमें मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कहाँ पे मकान खरीदना चाहते हैं, किस कीमत में खरीदना चाहते हैं और किस लोकेशन पे खरीदना चाहते हैं। ये सारी डिटेल आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए हम आपको इस मकान की कीमत भी बता देते हैं। ये बना हुआ मकान आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 10 लाख रुपए में। इस मकान को आप बाय कर सकते हैं। मकान के मालिक के मोबाइल नंबर के लिए आपको हम आपको जानकारी दे देते हैं। मकान का मालिक के मोबाइल नंबर कैसे मिलेंगे। मकान के मालिक का मोबाइल नंबर अगर आप चाहते हैं तो मालिक से सीधा संपर्क करना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक छोटी सी लिंक मिल जाएगी। उस लिंक पर जैसे आप टच करेंगे तो इस मकान की पूरी इंफॉर्मेशन आपको लिखी हुई देखने को मिलेगी और वहीं पे आपको मालिक का मोबाइल नंबर मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप मालिक के पास कॉल कर सकते हैं और इस बने हुए मकान को खरीद सकते हैं। तो आई होप अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने ज़मीन या फिर अपने मकान को आप बेचना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है। आप इसमें मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपका मकान कहाँ पे है, किस एरिया में है, किस लोकेशन पे है। मैं आपसे संपर्क करूँगा। आपकी वीडियो हमारे चैनल पे बिल्कुल free में अपलोड की जाएगी। इससे आपसे ना वीडियो बनाने को कोई पैसा लिया जाएगा, ना ही उस मकान को बिकने पर आपसे बिल्कुल भी कमीशन नहीं ली जाती है। ये जो बना हुआ मकान आपको देखने को मिल रहा है, इस मकान का टोटल खर्चा आएगा ये 12 लाख आएगा। इसलिए इस मकान को अगर आप खरीदना चाहते हैं तो सिर्फ आपको लिखाई की पैसा ही पड़ेगा, सिर्फ आपको लिखाई का पैसा ही देना पड़ेगा।